Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार फिर से स्वागत है मेरे सारे प्यारे प्यारे बच्चों का Jay Academy के शानदार प्लेटफॉर्म पे। आई थिंक सारे बच्चे हैप्पी हो एंड बहुत ही जल्दी एक गुड न्यूज आने वाली है। क्या गुड न्यूज है कि maharashtra की काउंसलिंग स्टार्ट होने जा रही है। अब काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले अपने लिए एक बैड न्यूज है, गुड न्यूज है, इन्फॉर्मेटिव न्यूज है, वो आप लोग अपने अपने हिसाब से देख सकते हो, बिकॉज बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन भी हुआ, उनके लिए गुड न्यूज है। कुछ बॉर्डर लाइन पे उनके लिए थोड़ी सी सर्कमस्टांसेस बन रही है कि क्या करें क्या ना करें, मिलेगा नहीं मिलेगा, और जिनके मार्क्स कम आए हैं उनके लिए डेफिनेटली ये बैड न्यूज है। एक क्या है जीएमसी के लिए, मतलब मैं सिंपल सीधी बात करूंगा जीएमसी को देखते हुए, यानी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को देखते हुए क्या कट ऑफ रहेगी, क्या सीट है, किस मार्क्स पे कॉलेजेस मिलेंगे, सिंपल सीधा सटीक जवाब दूंगा कंप्लीटली विदाउट टाइम वेस्टिंग के कि कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। मैं सिंपल सी एक बात बता रहा हूं बेटा जी आपको, maharashtra के अंदर mht-CET के अंडर में पहली बार एग्जाम हुआ mht-CET के अंडर में। mht-CET के लिए आपके पास में जो कॉलेजेस हैं वो कितने हैं? गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूं तो गवर्नमेंट कॉलेजेस आपके पास में छह कॉलेजेस है, बट मैं इसको बांट देता हूं पांच प्लस एक में। रीजन क्या है मेरे पास में, क्योंकि एक कॉलेज जो लातूर नर्सिंग कॉलेज है वहां पे पिछले दो साल से कोई भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेशन नहीं हुआ है, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से काउंसलिंग में उसको पार्टिसिपेशन नहीं दिया जा रहा। इस बार अगर दिया गया तो छह हो जाएंगे, अदरवाइज इन पांचों को मिला के 332 सीट्स अवेलेबल हो रही है, 232 सॉरी। एंड अगर मैं बात करूं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को लेके तो यहाँ पे 130 प्लस जो है वो आपके प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं जिसमें नर्सिंग की क्लासेस की जाएगी आपकी, यानी नर्सिंग कॉलेजेस हैं। ये सिनेरियो रहा हमारा कॉलेजेस का। अब अगर मैं बात करूं कि सर कट ऑफ क्या रहेगी, अब मैक्सिमम बच्चों के परसेंटाइल काफी अच्छे आ रहे हैं। अब कट ऑफ के बारे में बात करें सिंपल सीधा, तो कोई कंफ्यूजन नहीं, सीधा पॉइंट पे बात करेंगे कट ऑफ क्या रहेगी, यानी कॉलेज कहां मिलेगा कहां नहीं मिलेगा। तो बेटा जी कट ऑफ को लेकर अगर बात करूं तो अगर आप ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ओपन कैटेगरी या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो फिर जनरली maharashtra के अंदर परसेंटाइल वाला सिस्टम चल रहा है। अब बच्चे परसेंटेज और परसेंटाइल में कंफ्यूज हो रहे हैं, तो मैक्सिमम मैं चीजें परसेंटाइल में बात करूंगा जिसके 97.5 परसेंटाइल से कम आ रहे हैं, ये परसेंटेज नहीं है परसेंटाइल है, ध्यान रखिएगा। जिसके भी 97.5 से कम परसेंटाइल हैं उनको जीएमसी नहीं मिलेगा। मैं ओपन कैटेगरीज के बारे में बात कर रहा हूं। 97.5 से कम बच्चे जो ओपन कैटेगरीज के हैं उनको जीएमसी नहीं मिलेगा। अब अगर इनको जीएमसी नहीं मिला तो जीएमसी किसको मिल रहा है, क्योंकि सीटें बहुत कम है, तो आप देख पाओगे कि जिनके 99.9 से लेके 97.5 है उन्हीं को जीएमसी मिलेगा ओपन कैटेगरीज में अगर मैं बात करूं, ठीक है। अब तो प्राइवेट के लिए कहां स्विच करें हम, प्राइवेट कहां तक मिलेगा, प्राइवेट कहां शुरू होगा? तो जनरली बेटा अगर आपके परसेंटाइल के मामले में 70 परसेंटाइल के आसपास है या 72 के परसेंटेज परसेंटाइल के आसपास हैं, तो ऐसे बच्चों को, ये भी डेटा आपका परसेंटाइल के अंदर ही है, ऐसे बच्चों को भी आपका प्राइवेट मिलना शुरू हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो है आपका प्राइवेट जो है वो एंड हो जाएगा फॉर ओपन कैटेगरीज। क्लियर है। अब अगर हम बात करें रिजर्व कैटेगरीज को लेके, किसको लेके, रिजर्व कैटेगरीज को लेके, तो रिजर्व कैटेगरीज में आप देखिए अगर आपके परसेंटाइल जो है वो 95 तक आते हैं, 95 परसेंटाइल तक अगर आते हैं, ये मैं फिर से बात कर रहा हूँ कि मैं परसेंटाइल लिख रहा हूँ ना कि परसेंटेज, ध्यान रखिएगा, 95 परसेंटाइल फॉर रिजर्व कैटेगरीज के लिए तो आपको जीएमसी मिलेगा, अदरवाइज यहाँ पे जीएमसी नहीं मिलेगा बिकॉज बहुत कम सीटें हैं और परसेंटेज लाने वाले बच्चे बहुत ज़्यादा हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, रेशियो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। रिजर्व कैटेगरीज के लिए ये सिनेरियो हो गया। अब प्राइवेट कॉलेज में अगर सिनेरियो बात करें रिजर्व कैटेगरीज को देखते हुए, तो वहां पे आपको करीब करीब 66 परसेंटाइल अगर आप लेके आते हैं तो आपको प्राइवेट कॉलेज में सीट अलॉट हो जाएगी फॉर bsc nursing. ये प्राइवेट कॉलेज का सिनेरियो। अब सेकंड चीज, एक बच्चों को एक और डाउट है कि सर प्राइवेट के लिए कौन एलिजिबल है कौन नहीं एलिजिबल है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर 15 परसेंटाइल से कम मार्क्स हैं आपके, 15 परसेंटाइल से कम मार्क्स है अगर आपके, तो फिर आप प्राइवेट कॉलेज के लिए भी एलिजिबल नहीं हैं। 15 से कम आपके मार्क्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि 15 जो है वो ओपन कैटेगरी या फिर जनरल कैटेगरी से के लिए क्या है, एलिजिबल परसेंटाइल है। जबकि जो रिजर्व कैटेगरीज है हमारी, रिजर्व कैटेगरीज के लिए 40% जो है, 40 परसेंटाइल जो है वो आपका क्या होगा, 40 परसेंटाइल जो है वो आपका एलिजिबल क्राइटेरिया यानी क्वालिफाइंग मार्क्स है। अगर 14 40 परसेंटाइल आपका आता है तो ही आप प्राइवेट के लिए एलिजिबल हो, अदरवाइज आप प्राइवेट के लिए भी एलिजिबल नहीं हो। ये मैक्सिमम बच्चों के डाउट थे। अब आपको पता चल जाएगा कि आपका स्कोर कहाँ है और आप प्राइवेट में आ सकते हो या गवर्नमेंट में आ सकते हो। मैंने आपको एक डेडलाइन दे दी है कंप्लीटली। अब आप रिजर्व कैटेगरीज ओपन कैटेगरीज के बीच में खुद क्लासीफाई कर सकते हो, बिकॉज इसमें बहुत सारा बच्चों से डाउट थे कि सर हमारा होगा नहीं होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो मैंने एक मोटा मोटी तौर पर आपको आइडिया दिया कि अगर आप गवर्नमेंट के लिए फाइट करना चाहते हैं तो आपका स्कोर क्या रहना चाहिए, 97.5 फॉर ओपन कैटेगरीज। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरीज से हैं तो 95 होना चाहिए। अगर मैं बात करूं प्राइवेट कॉलेज के लिए ओपन कैटेगरी को देखते हुए तो 70 टू 72 परसेंटाइल आपका होना चाहिए। लेकिन अगर मैं बात करूं परसेंटाइल कितना प्राइवेट कॉलेज के लिए रिजर्व कैटेगरीज के लिए, तो 66 परसेंटाइल आपका होना चाहिए। अगर ये आपके मार्क्स इससे बिलो आते हैं तो फिर आप सोचिएगा आपका सिलेक्शन इस बार तो नहीं हो पाएगा mht-cet के तौर पे। अगर यहां बात करें हम कि क्या क्वालिफाइंग स्कोर है, अगर आपका 50 से भी बिलो आ रहा है परसेंटाइल तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे बेटा, प्राइवेट के लिए भी नहीं और गवर्नमेंट के लिए भी नहीं। और अगर रिजर्व कैटेगरी से 40 से अबाव आपसे जा रहे हैं, 40 से बिलो जा रहे हैं, तो आप फिर भी उसके लिए एलिजिबल नहीं हो, यानी कि आप प्राइवेट में भी एडमिशन नहीं ले पाओगे। तो आई थिंक मैक्सिमम बच्चों के डाउट्स क्लियर हैं कि उनको सीट्स मिलेगी नहीं मिलेगी, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है नहीं करना है, क्योंकि अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो आप पार्टिसिपेट भी नहीं कर पाओगे। ये चीज़ मुझे आपके साथ डिस्क्लोज करनी थी, मैक्सिमम बच्चों के डाउट्स थे। तो आई थिंक अब सभी के बच्चों के डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे एंड होपफुली अगर फिर भी कोई आपके डाउट्स रह जाते हैं डेफिनेटली आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp NUMBER आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप कम्युनिटी में बात कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप इसके टेलीग्राम बॉक्स के अंदर बात कर सकते हैं, या फिर वीडियो के खुद के कमेंट बॉक्स में आप अपना क्वेश्चन को लिख सकते हैं। डेफिनेटली मैं उनका एज सुन एज पॉसिबल जो है वो आंसर करता हूँ। तो आई थिंक ये न्यूज़ आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है एंड ऐसी न्यूज़ के लिए बने रहिए Jay Academy पे। साथ ही साथ अगर आप 2024 के लिए पढ़ना चाहते हैं, mht-CET के लिए पढ़ना चाहते हैं, AIIMS के लिए पढ़ना चाहते हैं, तो भी आप BSc nursing के प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं, जहां Jay Academy आपको पूरे ईयर लॉन्ग एक कंसाइज वे में पढ़ाएगा, because mht-CET के अंदर भी उसने जबरदस्त रिजल्ट दिया है अपने 15-20 दिन के स्कोर में, क्योंकि अभी फिलहाल 20 से 25 दिन हुए थे जब mht-CET का एग्जाम हुआ था और उसमें भी ताबड़तोड़ हमने एग्जाम दिए हैं और बहुत ही बच्चों के सिलेक्शन करवाए हैं। यानी 108 अभी के डेटा के हिसाब से मैंने करीब 108 बच्चों का सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। तो ये अपने आप में अगर मैं एक डेढ़ महीने की मेहनत को देखूं तो बहुत बड़ा रेशियो है, जिसमें AIIMS में भी इंक्लूड है, AIIMS में भी बच्चों के सिलेक्शन हुए हैं। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं डेफिनेटली Jay Academy आपका स्वागत करता है, आप Jay Academy से जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ में।